है है लो गाइज मैं रिक्तिक तो फिर से नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं तो गाइज आज जो मैं बनाने वाला हूं यानि के टुलू पंप बाराव होल्ट से पंप चलेगा और आपको गारी वोस करने के लिए बाइक वोस करने के लिए या फिर छोटी-मोटी ब टुलू पंप बनाने के लिए हमारे पास सबसे पहले बाराव वोल्ट का डिसी मोटर है आप देख सकते हैं और यह है जो चार इंची का पीवी सी पाइप है उसको काट कर इस पाइप को सिधा कर दिया हूं तो यह सीट बन गया है वह पाइप को मैं यूज किया था डंबल अभी तक आप वीडियो नहीं देखें तो बिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उस पर आप जाकर देख सकते हैं और यह पाइप ले लिया हूं सावा इंची का पाइप है अब इस पाइप के साइज से मैं सीट में से गोल सरकल निका लेता हूं यह कट करके जा देखें को आप की सीट में सावा करा हैं यह का भी जाउत सकते हैं देखें लेका लेता हूं पार देल हो अपक्ते प्यावां हूफिग से हुआ हम पाइप है कल डाध है ले द% तो हमें इंपेलर बनाने के लिए भी मैं एक सीट काट लिया हूं और कुछ सीट दो पहले से भी काट के रखा हूं सबसे पहले हमें मोटर में एक सीट को लगाना हुआ क्योंकि इसके अंदर पानी ना जाए क्या जाओ क्या हुआ Damit झाल झाल अब इसके साइज से एक और सीट इसमें से काट लेना है इसका साइज से थोड़ा कम भी कादे में रहे तो चलेगा झाल यह भी चार इंची का पाइप में से ही काटा हुआ है राउंड शेप में जिस पाइप से में से शीट बनाया हूँ आपको वी सी तरह से काट लेना है आपको वी सी तरह से काट लेना है ठेवी क्यूक के मदद से चारों टुकरा जो है इसको छिपका देना है इस पे अच्छे आपको वी साँड़ के से अज़ है इस नब गवगान अपको लेख से ही कि काटा में से लेका लेख से अज़ बनाया हूआ झाइप काटा देवी तरह से बनाया हूआ है इस बनाद ड्याम का देचा काटा झा अट बनाया है एसक्छका अट रूटाब एसक्षə इस के भी क्यूक और थोड़ा धूल डाल कर इसको मैं इंपेलर को ऐसे चिपका दिया हूँ वह हाड हो चुका है के बाद के लाद के लाद कर दो खुका है यहां से पानी निकलने के लिए पाइप को शेट करूंगा करूंगा झाल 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 खत्तम बाई बाई टाटा गुडबाई गया आप लोग ऐसे ना करें बहुत ही सवधान ही सकरें चले फिर मैं इसको यूज़ कर लेता हूं खत्तम ऐसे भी खत्तम खत्तम प्राव झाल कर दो लंग फिर दो कर दो कर दो दो झा दो नाज़। कर दो कर दो कर दो लदक हर स्गर बाइब। हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो तो गैस मेरे टुलूप पंप बिल्कुल अच्छी तरह से बंड के रेडी है आप देख सकते हैं चारो तरप से बिल्कुल फिनिसिंग हो चुका है अब इसमें बस दो कनेक्शन करना है और इसको टेस्टिंग लेना है तो चलिए मैं इसको टेस्टिंग लेने के लिए चलने वाला तो अभी आप वीडियो नहीं देखें तो जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुए उसको आप जाकर देख सकते हैं तो चलिए मैं इसका टेस्टिंग लेता हूँ और देखता हूँ किस तरह से वाटर पंप वर्क करता है पानी में डूबने के वाद भी अवर्क कर रहा है तूलू पंप इसमें कोई दिक्कत नहीं है अब देख सकते हैं किस तरह से वाटर पंप यानी कि तुलू पंप वर्क कर रहा है तो इसी तरह के धामाके दार वीडियो देखने के लिए मेरे श्यूटूब चैनल मुसीवत कि इनको आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दिए सब्सक्राइब और वीडियो कर दिए लाइक और एक प्याला सा कॉमेंट करके बताएए कि वीडियो कैसा लगा तो चले मैं फिर से धमाके दार वीडियो के साथ मिलता हूं तत तक के लिए जाए हिंद